अच्छ गाइज एक और चीज एक और चीज मान लो हमारे पास यह सोर्स है और यह उप्जर्वर है और यह इधर चल रहा है वी एस से यह इधर चल रहा है वी नॉट से सही है वेव चलेगी ऐसे इसकी फ्रिक्वेंसी थी एफ नॉट इसे सुनाई देगी एफ डैश एफ डैश कितना हो जाएगा एफ नॉट सी माइनस वी ओ उपॉन सी माइनस वी एस साइन पुट करने के बाद साइन क्या हो गया सोर्स टो अब्जर्वर वाली डैरेक्शन को ले लिया पॉजिटिव उसके हिसाब से होता है अब मैंने का रुको रुको शांत बीच में हवा चलने लग गई बीच में हवा एर एर चल रही है एर चल रही है कितने से चल रही है वी ए से तुम यह देखो देखो मैंने काहा था जो यह वेव स्पीड होती है वो किस पर डिपेंड करती है किस पर डिपेंड करती है elastic property of medium ये किस पे depend नहीं करती कि source कितनी तेज़ चल रहा था जो उसको छोड़ रहा है wave को वो कितनी तेज़ चल रहा था उससे फरक नहीं पड़ता इससे तो पड़ता है कि हवा चल रही है कभी वो तो medium चलने लग गया समझ में आई बात या नहीं आई हवा चल गई medium चल गया तो अब मैं कह सकता हूँ कि effective speed क्या हो जाएगी ये भी उसी direction में है air की speed के तो मैं कहूँगा यहाँ पे लिखना चाहिए हमें c dash c dash बोल तो basically क्या हो गया effective speed और effective speed कितनी हो जाएगी c plus v air is that fine पक्का तो मान लो कह दें wave speed थी हमारी 300 meter per second और यह कह दिया velocity of air थी मान लो 50 meter per second तो हम कहेंगे c effective कितना हो जाएगा 350 लेकिन अगर हवा इधर के तरफ चलने लग गई तो चल सकती है air ऐसे चल रही है और wave ऐसे जा रही है तो उस case में c effective हो जाएगा c minus v air अब यह मत कहना कि मस्ट केस मस्ट केस हवा अगर speed of sound से तेज़ चली जाए that will be fun man वह तो मस्ट speed से हवा आई तुम आपे खड़े हो तुम्हें उडार के ले गई अपिर वेव पहुंचे की नहीं फिर तो वेव पहुंचे की नहीं इसमें भी ध्यान क्या रखना यह सब चीजे तो अपने sign के साथ डालोगी ही डालोगी अब जैसे सोचो ना ऐसे सोचो यह हमारे पास source था यह observer था यह इधर जा रहा है 10 से यह इधर जा रहा है 15 से और हमने का air इधर जा रही है 2 से तो क्या मैं कहाता हूँ source to observer positive direction होती है तो हम कहेंगे f dash is f naught c minus 2 minus of velocity of observer minus 10 upon c minus 2 minus of velocity of source is minus 15 done यह कौन सा केस होगा जिसमें medium भाग लिया यह कौन सा केस होगा जिसमें medium भाग लिया किलicz झाल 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 किया भींश तब प्याप प्याए झाल झाल झाल